हेलो फ्रेंड्स हम लोग समरूपता पर आधारित जो है एक्जाम्पल्स देखते हैं इनसे आर्टी बुक में क्वेस्टन नमबर फॉर जो एक्जाम्पल नमबर फॉर आपका दिया है समरूपता के लिए हम लोगों ने तीन फियोरम पढ़ा है तीनों को अप्लिकेशन करेंगे आकिरती में पी क्यू समानतर आर्यस यह चित्र आपका दिया है पी क्यू और आर्यस क्या है समानतर है तो सिद्ध कीजिए कि तिर्भुज पी वो क्यू समरूप तिर्भुज एस ओ आर तो हम लोग स्टार्ट करते हैं सुरुआत के कुछ क्वेस्टन हम लोग एकदम बहुत अच्छे से करेंगे एक एक स्टेप बहुत बारीकी से ध्यान में रखते हुए बाद में हम लोग क्या कर सकते हैं स्टेप को स्किप कर सकते हैं लेकिन अभी एकदम आराम से करेंगे हम लोग सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं कि पीक्यू समानतर आर्यस दिया है पीक्यू समानतर आर्यस यह आपका ने दिया है और हमको तिर्वुज पी-वो यह प्यएं सम्रोब तिर्वुज है इस वो आर्यस शिद्ध करना है कि क्या दिया है और क्या सिद्ध करना है यही तो important होता है कि हमको एक दम clear cut पता होना चाहिए कि question में क्या चीज दिया हुआ है तो जो दिया है उसको हम लोग लिख लेते हैं हमेशा लिखने की ज़रूरत नहीं बाद में हम नहीं लिखेंगे लिखेंगे अभी लिख लेते हैं इसमें किसी भी side के बारे में कोई information नहीं दिया है किसी भी side के बारे में length किसी का कुछ नहीं पता है side तो हम लोगों के पास जो समरूपता की criteria है ये एक है angle-angle और एक है side-side और एक है side-angle side, ये तीन कासोर्ति हम लोगों के पास है पहले में क्या involved है? पहले में संगत कोड involved है दूसरे में क्या संगत भुजाए involve है तीसरे में क्या है? एक कोड और उस कोड को अंतरगत करने माली दूनों भुजाएeurs तो यहाँ पे हम लोग जो apply करेंगे तो side के बारे में कोई information दिया नहीं है तो side का ratio आप बराबर नहीं सिद्ध कर पाएंगे तो side वाला ये सोचना वेकार है ये तरीका भी सोचना वेकार है अपना पूरा focus किस पे होगा angle angle समरूपता कसोटी पे होना चाहिए यानि जिन तिर्बुजों को हमको समरूप करना है उनके angle angle वाला लगेगा अब कैसे करते हैं हम लोग आप हम लोग देखते हैं कि आप यह जानते हैं कि दो line जब cut करती है ऐसे दो line ऐसे cut करती है तो जो जुकाओ ये होता है ठीटा वही जुकाओ यही होता है थीटा इसको क्या मोलते है सीरसा विमोग कोण तो यहां पर जो यह इंगिल होगा कि I'm not दूबारा चितर बना दे रहा हूं फिर क्वैस्टरण वाले चितर में जो है हम लोग क्या करेंगे उसको वैसे क्वЕस्टन वाले चित्र में हम लोग कोई हयर फेर नहीं करेंगे जो सो करेंगे वह अलग चित्र बनागे करेंगे के यह इपी यह वो एक्यू के आर यह यह आश की यह दोनों लाइन है ये ये देखिए ये इंगल जो होगा वही ये इंगल होगा तो पहला हम लोगों को क्या मिला सीरसा भी मुकॉर उसको बोलते हैं कि कॉर और किसी भी इंगल को पढ़ते कैसे हैं Q O P या P O Q पढ़ सकते हैं कॉर Q O P Q O P पराबर पॉर्ड आर ओ एस ये हम लोग कैसे कह पाएं ये है सीरसा भी मुकॉर सीरसा भी मुकॉर जो होते हैं वो बराबर होते हैं इसी सीरस पर ये भी कौन बना है इसी पर ये भी तो ये दूनों क्या है एक्वल है ये हमको पता चल गया अब देखे हमको दिया है पी क्यू समानतर आरियस यानि पी क्यू और आरियस क्या है ये पी क्यू और आरियस हमारा समानतर है तो हम लोगों को एक चीज ये पता है कि दो समानतर रेखा हैं एल और एम दो समानतर रेखाओं को कोई त्रियक रेखा कट कर रही है क्या है एल समानतर m है दो समानता रेखाओं को कोई तिरियाक рेखा कट कर रही है तो यह होता है संगत कोण ये ठीटा ये भी क्या होता है ठीटा और आप देखे ये जो ठीटा होगा यहाँ के लिए ये सिर्शा भीमकोण हो जायेगा तो ये भी ठीटा हो जाएगा यानि ये एंगिल और एंगिल क्या होता है बराबर होते हैं ये एंगिल ये एंगिल भी बराबर होते हैं तो इनको और इनको संगत कोण कहा जाता है इनको और इनको एकांतर कोण कहा जाता है अब वही चीज हम लोग यहां पे लगाते हैं कि दो समांतर रेखाएं हैं यह ऐसे गुमा के देखे कि इन समांतर रेखाओं को ये रेखा कट कर रही है तो ये इंगल जो होगा आपका इसके बराबर होगा इसको क्या बोलेंगे एकांतर कौन बोलते हैं दो समांतर रेखाओं को जो काटती है तो ये ये क्या होगा इक्कोल होगा उसी हिसाब से ये दो समांतर रेखाओं को ये तिरियक रेखा कारती है तो ये जो कॉर होगा वही कॉर ये भी होगा ये भी एक आंतर कॉर हो जाएगा तो हम लोग लिखेंगे कि एंगिल O Q P O Q P आपका किसके बराबर है ये वाला एंगिल इसके बराबर है O R S के एंगिल O R S के और एंगिल O P Q ये आपका बराबर है एंगिल O S R के इसका इस्प्लानेशन क्या है कि ये देखिए दो समानतर रेखाएं है P Q और R S आपको दिया है ये हमने बना दिया P Q और R S दो समानतर रेखाएं है क्योंकि P Q और R S समानतर है उनको एक तिर्यक रेखा ये कट कर रही है तो जो तिर्यक रेखा को त्रियक रेखा कि क्यू आर कि क्यू आर और पियस काटती है तो क्या होगा एक आंग तर कौन कि तो यह आप दोबारा समझने कि сок farm to कि इसको आ क्यों छोग अच्छा दिखने के लिए क्या करते हैं यह थोड़ा उल्टा बन गया और दो समांतर र begging हैं हैं दो रेखाया क्या है समांतर है इनको कोई रेखा जब कट करती है तो यह को और वोटा है यह को यह 해요 होता है यह पता होना चाहिए कि यह और M क्या है L parallel M है तो यह इंगल दोनों क्या होगा एक्वल हो तो अब हम देखते हैं कि जो दोनों तिर्भु जिसको हमको सम्रूप सिद्ध करना है उसके तीनों संगत कॉंड जो है अपने आप बराबर आ रहे हैं देखिए कॉंड पी किस इस पर बना है उसको कॉंड पी तो लोग क्या कहेंगे कि तिर्भुज कि ओ पी क्यों कि तथा तिर्भुज ओ और एस में कॉंड पी किसके बराबर है आप यह देखे कॉंड पी यह कॉंड एस के बराबर है यह वाला कॉंड इस वाले कॉंड के बराबर है इसको ऐसे लिख देते हैं कि यह इसको ऐसे थीटा नाम दे देते हैं तो यह भी थीटा हो गया इसको ऐसे फाई नाम दे देते हैं तो यह भी क्या हो जाएगा फाई देखने में तोड़ा अच्छा लगेगा पता तो के बराबर है और यह तो हम लोग क्या कहेंगे कि तिर्भूज और वी तो तो कि संगत जाएगा मैं अब पी के संगत क्या होगा तो एस वाले पर फाई बन रहा है तो पी वाला किसे संगत जाएगा S के संगत O S Q Q आले पर Theta बना है R ही बचा है तो तिर्भूज O S R अब हम लोग देखें यह लिखा है PO Q तो इसको जो है थोड़ा आगे बढ़ा के लिखते हैं इसमें आप चेंज करेंगे मतलब कि हमको तिर्भूज P O Q समरूप करना है OP Q जो भी लिख दिया तो P O Q किसके समरूप हो जाएगा तिर्भूज P के संगत क्या है यहाँ पर देखें P के संगत S है P के संगत S O के संगत O ही है Q के संगत क्या है R है और यह कहां से मिला Angle Angle समरूप तक Assorty से तो यह हमारा जो है क्या हो गया प्रूव हो गया है तो इसमें जो भी चीजे यूज होगी वह हम लोग क्या करेंगे सारे देखते जाएंगे थोड़ा बहुत एक दो पुरानी चीज़े भी यह उज़ोंगी तो उसका हम लोग अलग से एक तुम क्लियर कट देख लेंगे इसके बाद फिर हम लोग क्वेस्टन करेंगे इसका एक्जामपल नमबर फाइल तो इतना ही रखते हैं थैंक्स वारवा क्वेक्श है